इस जन्माष्टमी के व्लॉग के अंदर मैं आप लोगों के साथ में कई ऐसी चीज़ें शेयर करना चाहूँगी जो पहले मुझे भी नहीं पता था, लेकिन हमें पूजन के दौरान उन चीज़ों का पता होना चाहिए। जैसे अगर हम राधा कृष्ण की सेवा करते हैं या गोपाल जी की तो हमें इन चीज़ों का पता होना चाहिए। यहाँ पर मैंने सुबह नहा धोकर सबसे पहले मंदिर की साफ़ सफ़ाई कर दी थी और हस्बैंड ने चंदन यहाँ पे घिसा क्योंकि हम घर में चारों का ही फास्ट था कल। तो पहले मंदिर के अच्छे से क्लीनिंग वगैरह करके, अब यहाँ पे मैंने कृष्ण जी को पहले दही से वन बाय वन करके तो आप देखोगे मैंने इनके जो गले में कलावा बाँध रखा है मतलब बॉडी में कलावा लपेट रखा है, वो इसलिए किया जाता है ताकि ऐसा माना जाता है कि भगवान को खाली खाली बॉडी मतलब पूरे कपड़े खोल के उनको नहीं दिखाना चाहिए, ना ही देखना चाहिए। तो उनके ऊपर मतलब हमें हमेशा जब भी स्नान कराते हैं तो पूरी बॉडी खाली नहीं छोड़नी चाहिए, कुछ ना कुछ लपेट के रखना चाहिए। बेशक चाहे आप कपड़ा पहना दो, कोई लंगोट पहना दो, या फिर एक आप कलावे से उस तरीके से उनकी बॉडी पर एक धागा भी लपेट सकते हो जैसे हमने उनको वस्त्र पहना रखे हैं। ऐसा ऐसा ही माना जाता है कि आप कभी भी देखोगे जब इस्कॉन मंदिर में या किसी मंदिर में जब श्री कृष्ण जी का अभिषेक होता है, भगवान का अभिषेक किया जाता है तो उनको भी वस्त्रों के साथ में येलो कलर के वस्त्र उनको पूरे बॉडी पर लपेट के रखे जाते हैं। उसके दौरान ही उनका अभिषेक किया जाता है। तो ऐसा ही मुझे जहाँ तक पता है तो भगवान जी को कभी भी जब हम उनको स्नान कराते हैं, उनका अभिषेक करते हैं तो हमें उनको पूरी बॉडी खाली नहीं रखनी होती। उनको जैसे मैंने एक कलावे के रूप में उनको एक कपड़ा पहना रखा है तो आपको भी इसी तरीके से इस चीज़ का थोड़ा ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि ये जैसे कि आप लोगों ने सुना है, इसलिए मैं मैं जो चीज़ें मुझे पता है तो मुझे लगा मुझे भी आप लोगों के साथ में शेयर कर देनी चाहिए। तो यहाँ पे राधा जी और कृष्ण जी का, क्योंकि पहले मैंने सोचा था कि इनको एक ही उसमें रख के इनका अभिषेक कर दूँगी, लेकिन उतना स्पेस नहीं हो पा रहा था। तो मैंने अलग अलग कटोरे में इनको रख कर श्री कृष्ण जी का और राधा जी का अभिषेक किया है। यहाँ पर पहले मैंने उनको दही, चंदन, दूध अलग अलग उस तरीके से उनका अभिषेक किया, फिर बाद में पंचामृत एक साथ में मिक्स करके उसके बाद में इनका अभिषेक किया है। पंचामृत से स्नान कराने के बाद में भगवान जी को फिर मैं साफ़ पानी में मतलब जो बिल्कुल क्लीन वाटर होता है, बिल्कुल भी मीठा नहीं होता, उसमें थोड़े से फूल डालकर और अब मैं इनको एक बाथ स्पा जैसे होता है ना कि हम अपने स्पा करते हैं, उस तरीके से सुंदर करके इनको अच्छे से डीप पानी में रख के इनको बिल्कुल क्लीन कर रही हूँ। तो हम लोग वही हंस रहे थे बेटी साथ में भला हम चारों मिलके पूजा कर रहे थे, बेटा रिकॉर्डिंग कर रहा था, वो भी बैठा था पूजा के टाइम पे और हस्बैंड शंख बजा रहे थे, बेटी घंटी बजा रही थी। तो ये आप देख सकते हैं किस तरीके से आराम से राधा कृष्ण जी अपना आराम से अपना पूरा बाथ टब का एंजॉय कर रहे हैं। इस तरीके से तो बेटी श्रृंगार में उसने मेरी हेल्प करी थी। तो उस मतलब हम सारे मिलके ही पूजा कर रहे थे तो अच्छा लगता है जब परिवार पूरा एक साथ बैठकर मिलकर पूजा करता है। श्रृंगार के टाइम का वीडियो नहीं बन पाया क्योंकि सारी पूजा में व्यस्त हो गए थे आरती में, श्रृंगार में। तो उसका बीच करेंगे आप देख सकते हो मैंने मयूर वाला जो पोशाक है वो राधा कृष्ण जी को पहनाई है। ये मैं वृंदावन से लेके आई थी। बहुत ही सुंदर, बहुत पंख इनके फैले हुए जैसे फूलों के नीचे भी अगर आप देखोगे ना, पूरी ड्रेस राधा कृष्ण जी की फैली हुई है। तो बहुत बड़ा, बहुत सुंदर ड्रेस लग रहा था ये पहनाने के बाद में। तो इस तरीके से मैंने अपनी पूजा अर्चना समाप्त की और फिर हम लोगों ने थोड़ा कीर्तन टाइप का किया और फिर अपने बैठे। फिर शाम की जो तैयारी शाम का जो वो था, वो हमने बाद में बाहर मंदिर में घूमने गए। अपने नीचे जो हमारे सोसाइटी के मंदिर है, वहाँ पर हमने मटकी फोड़न का जो वीडियो था वो शूट किया। तो वो मैं आपको सेकंड पार्ट में कोशिश करूँगी शेयर करने की। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये ब्लॉग पसंद आया होगा। और मेरे राधा कृष्ण की सेवा आपको कैसे लगी, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर जनाइए।